Hello friends, Sandeep Gyan channel पे आप सभी का फिर से स्वागत करते हैं। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में आप सभी के लिए एक बड़ी खुशखबरी लेकर आए हैं। बड़ी खुशखबरी देख सकते हो, मैट सीधी भर्ती प्रक्रिया 2021 छियालीस हजार कर्मियों की तैनाती होगी। यहाँ मेट के पदों पे बड़ी भर्ती प्रक्रिया का नोटिफिकेशन आ गया है और इसमें टोटल ऑफ नंबर वैकेंसीज जो आपको बताई गई है वो छियालीस हज़ार वैकेंसीज बताई है, जिसमें पच्चीस हज़ार से ज़्यादा महिलाओं की वैकेंसी है। आप देख सकते हो फ्रेंड्स, बड़ी खुशखबरी महिलाओं के लिए निकल के आ रही है। पच्चीस हज़ार जो पद होंगे वो महिलाओं के होंगे और इक्कीस हज़ार पदों पे जो हो रोजगार सेवक के पद रखे गए हैं। तो एक बड़ी भर्ती प्रक्रिया आपके सामने आ गई है। आप देख सकते हो ये कल की न्यूज़ निकल के आ रही है। यह देख सकते हो पच्चीस हज़ार महिला में तैनात होंगे, सात हज़ार दो सौ रुपये प्रति महीना पेमेंट दिया जाएगा और इसी के साथ इक्कीस हज़ार जो है रोजगार सेवक रखे जाएंगे और इनमें सभी में एजुकेशन क्वालिफिकेशन रखी जाएगी आठवीं पास। तो आप अपने ग्राम पंचायत पे एक बड़ा रोजगार प्राप्त कर सकते हैं, आपके पास सुनहरा मौका है। तो इसमें कैसे आपका सिलेक्शन होगा, कैसे आपका इसमें फॉर्म भरा जाएगा, क्या अनुभव की आवश्यकता होगी, कंप्लीट जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। तो सबसे पहले इस वीडियो को लाइक कर देना और आप किस राज्य से जो प्राप्त करना चाहते हैं वो हमें कमेंट बॉक्स में बताइए। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको कल की ये न्यूज़ दिखा देते हैं जिसमें आपको वैकेंसी संबंधी जानकारी बताई है और उसके बाद हम आपको बताएंगे कि कैसे आपका इसमें सिलेक्शन होगा, कौन-कौन से कागजों की आवश्यकता होगी और मेट के क्या कार्य हैं। तो सबसे पहले मनरेगा में छियालीस हज़ार नए कर्मियों की होगी तैनाती। तो इसमें आपको छियालीस हज़ार जो टोटल वैकेंसीज आपको मिलेगी। तो सबसे पहले आपको न्यूज़ दिखा देते हैं। इसमें आपको बताई गई है कि पच्चीस हज़ार जो महिला मेट है उनको यहाँ तैनात किया जाएगा। महिला मेटों की क्या कार्य होंगे वो भी हम आपको बताएंगे और इक्कीस हज़ार रोजगार सेवक रखे जाएंगे, इन्हें छः हज़ार रुपये मिलेंगे और नियमित रूप से आपको काम मिलेगा। तो सबसे पहले इसमें आपको न्यूज़ बताई है। सबसे पहले न्यूज़ देख सकते हो, प्रदेश सरकार ग्राम ग्रामीण क्षेत्रों में मनरेगा के काम को और व्यवस्थित करते हुए बड़ी संख्या में मनरेगा श्रमिकों को रोजगार से जोड़ने रखने की मुहिम में जुटी हुई है। इसके तहत इक्कीस हज़ार नए रोजगार सेवकों की तैनाती का फैसला लिया है। साथ ही महिला सशक्तिकरण को बल देने के लिए पच्चीस हज़ार महिलाओं को मेट बनाने का भी खाका खींचा जा चुका है। अपर आयुक्त मनरेगा योगेश कुमार के मुताबिक राज्य में उनसठ हज़ार के सापेक्ष करीब अड़तीस हज़ार रोजगार सेवक तैनात हैं। शेष इक्कीस हज़ार रोजगार सेवकों की तैनाती होने के बाद प्रदेश के सभी गाँवों में ऐसे कामों में तेजी आएगी। तो फ्रेंड्स, आप काफ़ी सारे क्वेश्चन कर रहे थे कि मेट का कार्य क्या होता है। तो सबसे पहले आपको मेट के कार्य दिखाएंगे कि यदि आप मेट की पोस्ट पे नौकरी प्राप्त करना चाहते हैं तो आपकी कौन-कौन सी ड्यूटीज़ रहेगी। तो सबसे पहले मेट के हम कार्य आपको बता रहे हैं। तो सबसे पहले आप ये एक सुपरवाइजर की पोस्ट मान सकते हैं, एक सुपरवाइजर की पोस्ट आप इसे मान सकते हैं क्योंकि आप हेड रहोगे, दस की संख्या में आप सबसे ज़्यादा हेड जो आप मुख्य रहेंगे। मेट का काम होता है कि जो आपके नीचे कार्य कर रहे हैं उनकी हाजिरी आपको लगानी होती है और आपको देखना होता है कि ऐसे कौन से कार्य हैं जो आप करवाना चाहते हैं, उनका आवंटन आपको करना होता है। ग्राम पंचायत के अनुसार आवंटन आपको करना होता है और आपको देखना होता है कि कौन आया है या कौन नहीं आया है। मजदूरों का सब रिकॉर्ड आपको रखना होता है कि मजदूरों ने कितना कार्य किया है और इसमें आपको सभी को जो है लिखित रिकॉर्ड आपके पास होना अनिवार्य है। और जो मनरेगा के अंतर्गत जो कार्य किए जाते हैं उनका आवंटन आपको करना होता है कि आज आप कौन सी जो पंचायत स्तर के काम करवाएंगे और उन कार्यों को कितने दिनों में कंप्लीट करवाएंगे, वो डिटेल्स जो है ग्राम पंचायत तक आपको शेयर करनी होती है। आप अपने हिसाब से या अपने अनुसार समूह बना सकते हैं, पाँच का समूह बना सकते हैं, ग्यारह का समूह बना सकते हैं, उनको आप जो है काम में लगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपका पहला क्वेश्चन था कि इसमें आपकी योग्यता क्या रखनी होगी। तो सबसे पहले इसमें सरकार ने नरेगा मेट बनने के लिए कुछ पात्र एवं शर्तें तय की गई हैं, जो इन शर्तों को पूरा करेगा वह नरेगा मेट बन सकता है। तो सबसे पहले इसमें आपको बताया है कि नरेगा मेट के लिए जरूरी है कि व्यक्ति भारत का नागरिक हो, उसके पास इसके लिए आईडी प्रूफ हो, यानी कि भारत का कोई भी नागरिक यहाँ फॉर्म अप्लाई कर सकता है। और इसी के साथ इसमें फिर ये बताया गया है कि नरेगा मेट बनने के लिए ज़रूरी है कि व्यक्ति कम से कम दसवीं पढ़ा हो, आठवीं के बाद अगर उन्हें सीधे बोर्ड परीक्षा देकर पास की है तो भी वह नरेगा मेट बनने योग्य है। तो यहाँ कम से कम दसवीं है और आठवीं भी पास होना अनिवार्य इसमें आपको बताया है। और इसी के साथ नरेगा मेट बनने का अधिकार उसे भी ही है जो ग्राम में रहता है, यानी कि आप जिस ग्राम क्षेत्र में रहते हो वहीं से ही आप जो है मेट बन सकते हो। अगर वो शहर में रहता है तो वो मेट नहीं बन सकता। नरेगा मेट उसी को बनने का अधिकार है जिसके पास जॉब कार्ड है, यानी कि मनरेगा मेट वही बन सकता है जिसके पास जॉब कार्ड है। अगर पहले से कहीं कार्य कर रहा है व्यक्ति तो वह नरेगा मेट के योग्य नहीं है। यदि कोई व्यक्ति कार्य कर रहा है तो वह मेट नहीं बन सकता है। इसके साथ साथ कौन से डॉक्यूमेंट्स होना अनिवार्य है? तो नरेगा मेट के लिए सबसे पहले आवेदक के पास आधार कार्ड होना अनिवार्य है, ये बहुत मुख्य आईडी प्रूफ है। आवेदक के पास जॉब कार्ड होना भी अनिवार्य है। इसके लिए अगर आप नरेगा मेट के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो पहले अपना जॉब कार्ड बनवा लें। आवेदन के पास दसवीं की मार्कशीट होनी अनिवार्य है। आवेदक के पास उसी समय की जो कॉपी है जमा करवानी होगी। आवेदक का खुद के नाम से किसी भी बैंक में अकाउंट होना अनिवार्य है। फॉर्म में उसे सही सही बैंक की जानकारी देनी होगी। आवेदक को अपने पासपोर्ट साइज फोटो में संकलन करनी होगी। इसके साथ आप कहाँ से इसका आवेदन करें। नरेगा मेट और सुपरवाइजर बनना चाहते हैं तो आप आपको ऑफलाइन आवेदन जो है फॉर्म भरना होगा। ऑफलाइन फॉर्म भरने के लिए आवेदक को अपने गांव की जो ग्राम पंचायत है उसमें जाना होगा। पंचायत में अधिकारी, पंचायत अधिकारी या ग्राम सेवक आपको नरेगा मेट का फॉर्म जो है आप उसे मांग सकते हैं, वो आपको दे देगा। तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और सभी राज्यों में ये वैकेंसीज है, लेकिन फिलहाल यूपी राज्य में छियालीस हज़ार पदों पर बड़ी भर्ती प्रक्रिया का नोटिफिकेशन आने वाला है। और राजस्थान में काफ़ी जिलों में ये भर्ती प्रक्रिया कंप्लीट हो गई है, शेष जिलों की भर्ती प्रक्रिया जल्द कंप्लीट हो जाएगी, आप सभी को पता है। और आप कमेंट बॉक्स में ये बताइए कि किस किस राज्यों में ये भर्ती प्रक्रिया अभी कंप्लीट नहीं हुई है, आप हमें कमेंट करके ये जानकारी बता सकते हैं।